Welcome दोस्तों, हमारा चैनल आओ सीखो कुछ में आपका स्वागत है। दोस्तों aaj ki video में डिस्कस करने वाले हैं कि आप जियो का सिम यूज करते हैं और किन्हीं कारणवश आपका jio data ख़त्म हो जाता है तो आप jio data loan किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं, वो भी my jio app के थ्रू, वो aaj ki video में हम लोग जानेंगे। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में आ जाइएगा। दोस्तों प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे my jio app लिख के आप सर्च कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद यह ऐप आपको आ-, मिलेगा, तो इसे आप अपना इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है इसलिए मुझे ओपन का ऑप्स-, ऑप्शन मिल रहा है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान वाली बात है कि आपने पहले से इंस्टॉल करके रखा है my jio app को, तो उसे आप अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद देखिए दोस्तों आपको पता ही होगा कि वहाँ पे my jio app में एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ता है। उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। उसके बाद लॉगिन होने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा, जिसमें आपको उ-, कहीं नीचे साइड में स्लाइड करके आ जाना है दोस्तों, जिसमें आपको कहीं भी आपको jio loan, jio data loan आपको नहीं मिलेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ पॉपअप ओपन हो रहा है तो मैं इसे क्लिक कट कर देता हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको कहीं भी jio data loan आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो मैं एक आसान ट्रिक बताऊंगा जिसके थ्रू आप jio data loan ले सकते हैं। ऊपर साइड में आपको थ्री डॉट या थ्री लाइन आपको दिख रहा होगा, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो न्यू न्यू है दोस्तों, जिसमें आपको देखिए रेड में न्यू लिखा हुआ है। तो यहाँ पे इमरजेंसी data loan का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पे कुछ टाइम लग सकता है दोस्तों, लेकिन आपका यहाँ पे इस तरह से एक पेज ओपन होगा जिसे आपको यहाँ पे स्लाइड करके नीचे आ जाना है और प्रोसेड में आपको क्लिक ऑप्शन मिलेगा, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा जिसमें आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे एक जी बी और यहाँ पे वैल्यू क्वांटिटी आपको यहाँ पे फोर दिखा रहा होगा और इसका प्राइस ग्यारह रुपीज़ है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा एक मैंने यूज़ किया है, इसलिए यहाँ पे क्वांटिटी के जगह पे फाइव होगा जो आपको ऑप्शन में मिलेगा। तो देखिए दोस्तों इसका मतलब है कि आपको पाँच वोचर मिलेगा, जिसका पाँच वोचर जो एक एक वोचर का एक जी बी आपको मिलेगा और इसका प्राइस ग्यारह रुपया है। आपके नहीं कारणवश आपका डाटा ख़त्म हो जाता है और आप ग्यारह का रिचार्ज नहीं कर सकते, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं इस वोचर को। और जब ग्यारह रुपीज़ आप रिचार्ज करेंगे तो आपको ग्यारह रुपीज़ को कट कर लिया जाएगा। इस तरह से आपको यह पाँच वोचर मिलेगा जिसमें एक एक जी बी आपको हमेशा मिलता रहेगा। और देखिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसका वैलिडिटी इस डाटे का कब तक रहेगा। तो देखिए दोस्तों आप जो प्लानिंग लिए होंगे तो जो प्लानिंग ख़त्म नहीं होगा उस टाइम तक ये डाटा का वैलिडिटी रहेगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे गेट इमरजेंसी डाटा का ऑप्शन आपको नीचे मिल रहा है, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यह सर्विस आपके सिम में एक्टिवेट हो जाएगा।
इस तरह से पेज ओपन होगा जिसमें आपका नंबर और एक जी बी एक्टिवेट होने का यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे ऊपर साइड में इमरजेंसी Data loan एक्टिवेट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, मतलब आपके सिम में एक जी बी का Data loan एक्टिवेट हो चुका है।